अयोध्या में लगाए गए पारिजात के पौधे के गुणों के बारे में जानें। पाँच अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब भगवान राम के मंदिर के लिए भूमि पूजन के लिए अयोध्या पहुँचे तो भगवान राम की नगरी के रक्षक हनुमान जी के दरबार में सबसे पहले पूजा अर्चना की और यहाँ भूमि पूजन स्थल पर पारिजात का पौधा लगाया। लेकिन सवाल उठता है कि प्रधानमंत्री ने आखिर पारिजात का पौधा ही क्यों लगाया? दरअसल यह सूझबूझ से लिया गया फैसला था, क्योंकि इस पौधे के रहस्य पुराणों और इसके अलौकिक गुणों में छिपे हैं। दरअसल पारिजात ऐसा पेड़ है जिसके बारे में पुराणों में उल्लेख मिलता है कि यह सागर मंथन से प्राप्त हुआ दिव्य वृक्ष है, जिसे स्वर्ग से धरती पर लाया गया। इस वृक्ष के साथ भगवान राम और देवी सीता के वनवास के दिनों की यादें जुड़ी हैं। माता सीता वनवास के दिनों में इसी वृक्ष के फूलों को चुनकर ही माला बनाती और इसी से श्रृंगार किया करती थीं। इसीलिए इस फूल को श्रृंगार हार और हर श्रृंगार के नाम से भी जाना जाता है। माता सीता को पारिजात के फूल बहुत ही प्रिय थे। कहते हैं इसके फूलों से माता लक्ष्मी और उनके अवतारों सीता और रुक्मणी की पूजा की जाए तो घर में धन की वृद्धि होती है। नरेंद्र मोदी ने पहले हनुमान जी की पूजा की, राम मंदिर के लिए भूमि पूजन किया तो सीता जी की अनुकंपा के लिए पारिजात का पौधारोपण किया। पारिजात के फूलों को हर श्रृंगार और शेफालिका भी कहा जाता है। अंग्रेजी में इसे नाइट Jasmine और उर्दू में गुल जाफरी कहते हैं। इसमें बहुत ही सुंदर और सुगंधित फूल उगते हैं। यह सारे भारत में पैदा होता है। पारिजात के फूलों को खास तौर पर लक्ष्मी पूजन के लिए इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन केवल उन्हीं फूलों को इस्तेमाल किया जाता है जो अपने आप पेड़ से टूटकर नीचे गिर जाते हैं। तनाव घटाता। पारिजात के फूल आपके जीवन से तनाव हटाकर खुशियाँ ही खुशियाँ भर सकने की ताकत रखते हैं। थकान मिटाता। पारिजात के यह अद्भुत फूल सिर्फ रात में ही खिलते हैं और सुबह होते होते सब मुरझा जाते हैं। यह माना जाता है कि पारिजात के वृक्ष को छूने मात्र से ही व्यक्ति की थकान मिट जाती है। शांति और समृद्धि आती है। इन फूलों को खास तौर पर लक्ष्मी पूजन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यह फूल जिसके भी घर आंगन में खिलते हैं, वहाँ हमेशा शांति और समृद्धि का निवास होता है। हृदय रोग में लाभदायक। हृदय रोगों के लिए हर श्रृंगार का प्रयोग बेहद लाभकारी है। इसके 15 से 20 फूल या इसके रस का सेवन करना हृदय रोग से बचाने का असरदार उपाय है, लेकिन यह उपाय किसी आयुर्वेदिक डॉक्टर की सलाह पर ही किया जा सकता है। इसके फूल, पत्ते और छाले का उपयोग औषधि के रूप में किया जाता है।
बढ़ी मांग। जब से प्रधानमंत्री ने यह पौधा अयोध्या में रोपित किया है, तब से एकाएक इसकी मांग बढ़ गई है। इसके साथ ही लोग इसके गुणों को भी इंटरनेट पर खूब सर्च कर रहे हैं। धन्यवाद।